एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस youtube Channel पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं नेशनल कोल वेज एग्रीमेंट 11 को लेकर के। BMS प्रभारी श्री लक्ष्मा रेड्डी जी ने कुछ बातें कही है, उसी टॉपिक पर आज के वीडियो में हम बात करेंगे। साथ ही जानेंगे दोस्तों कि कोल अफसरों को जो है सैलरी के अलावा कौन-कौन सी सुविधाएँ मिलती हैं। इतनी सुविधाओं के बावजूद भी सैलरी बढ़ोतरी में मजदूरों को लेकर के इतना रोष क्यों है। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए बड़ी इन्फॉर्मेशन कि अगर आप लोग माइनिंग सरदार, ओवरमैन या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे पास आप लोगों के लिए कोचिंग नोट्स अवेलेबल है। एस के लिए हमने स्पेशल नोट्स तैयार किया है। इसके अलावा हमारे पास DGMS एग्जाम के लिए भी नोट्स है, जिसमें second class, first class, mining mate, foreman, blaster, overman, sardar, surveyor सभी एग्जाम के लिए नोट्स मिल जाएगा। तो कांटेक्ट जरूर करें, नंबर आपके सामने स्क्रीन पर शो हो रहा है। इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं। नंबर है दोस्तों nine four seven nine three one nine six zero four. इसके अलावा आपको बता दें कि हमारे पास live classes, coaching, recording video सारा कुछ मिल जाता है Mining से संबंधित। आइए बात करते हैं इम्पोर्टेंट टॉपिक पर। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि भारतीय मजदूर संघ यानी कि BMS के कोल प्रभारी श्री लक्ष्मा रेड्डी जी ने कहा है कि कोल अफसरों और संगठनों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। उन्होंने जो है एक मोर्चा खोल दिया है। श्री रेड्डी जी ने कहा कि अब समय आ गया है कि कोल अफसरों को उन्हीं की भाषा में जवाब दिया जाए। BMS ने कोल अधिकारियों के CMOAI के महारत्न कंपनी के बराबर वेतन की मांग को जो है गलत ठहराया है। छत्तीसगढ़ के कोरबा में उनका एक दौरा था, उनसे जो है कुछ बातचीत हुई, कुछ पूछताछ हुई, तो उन्होंने कहा कि श्री रेड्डी ने कहा कि नेशनल कोल वेज एग्रीमेंट 11 को निरस्त करने का लेकर के कोल अफसरों द्वारा उच्च न्यायालय जाने को गलत ठहराया। और उन्होंने कहा कि इस वेतन को लेकर के, ये जो वेतन समझौता हुआ है इसको लेकर के आप जो कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा रहे हैं ये पूरी तरीके से गलत है। आपको बता दें कि कानूनी दांव पेच में ये फंसते जा रहा है। कोल अफसरों ने जो है लगभग ढाई लाख कोयला मजदूर के हितों पर आर्थिक चोट पहुंचाने का प्रयास किया है। उन्होंने कहा है कि कोयला कामगारों के 19% MGB यानी कि मिनिमम गारंटी बेनिफिट को लेकर के अफसर बचा नहीं पा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि कोयला कामगारों के वेतन समझौते पर पेंच फंसाए जाने को लेकर के उन्होंने कई प्रकार से सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि जब कभी अफसरों का वेतन बढ़ता है तब हम कुछ नहीं बोलते, अगर मजदूरों का वेतन बढ़ रहा है तो क्यों कोल अफसर जो है इसमें दखल अंदाजी कर रहे हैं। कामगारों के वेतन समझौते पर पेंच फंसाए जाने को लेकर के उन्होंने एक साजिश करार दिया है। इस साजिश में वे लोग शामिल हैं जो नहीं चाहते कि कोयला मजदूरों को नया वेतनमान मिले। BMS नेता ने केंद्र सरकार से साजिश की जांच कराने को लेकर के अड़ा आदेश दिया है। जी हाँ दोस्तों, जांच कराने को लेकर के आदेश दिया है। BMS नेता ने कहा है कि अब मजदूर संगठन कोल अफसरों को मिलने वाली सभी गैर जरूरी लाभ का विरोध करेंगे। श्री रेड्डी ने कहा कि कोल अफसरों के संगठन द्वारा महारत्न कंपनी की तर्ज पर वेतन की मांग की जा रही है, लेकिन उनकी यह मांग और ज़रूरी है, गैर ज़रूरी है। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा कि ये जो दखलंदाजी की जा रही है कि कोर्ट में जाना और उनके खिलाफ जो है एक्शन लेने की बात करना, वेतन समझौते को रद्द कराना, यह पूरी तरीके से गलत है। आपको बता दें कि डीपीई की गाइडलाइन में कहाँ लिखा है कि कोल अफसरों को Coal India oil and oil and natural gas जैसी महारत्न कंपनी की तर्ज पर वेतन दिया जाए। उन्होंने कहा कि कोल अफसरों को इस मांग का यूनियन विरोध करती है। उन्होंने जो है अपना महारत्न कंपनियों के समान वेतन नहीं दिया जाना चाहिए, यानी कि अफसरों को जो वेतन मिल रहा है ऑलरेडी तो ज़्यादा मिल रहा है, पर इतना नहीं दिया जाना चाहिए। इसके अलावा कई प्रकार की सुविधाएं, जैसे कि उन्होंने कहा कि कोल अफसरों का वेतन समझौता दस साल के लिए हुआ है, जबकि मजदूरों के लिए वेतन समझौता पाँच साल के लिए हुआ है। इससे भी उन्हें दिक्कत हो रही है। इसके अलावा कोल अफसर हर साल न्यूनतम पौने दो लाख रुपए और अधिकतम आठ लाख रुपए का पीआरपी पाते हैं। यह भी जो है पूरी तरीके से गलत है। हर तीन साल में लैपटॉप की खरीदी के लिए एक लाख से ज़्यादा रुपए उन्हें मिलते हैं। हम इसका भी विरोध करेंगे। क्या दोस्तों आप लोगों को लगता है कि लक्ष्मा रेड्डी जी ने कही सही कहा है? वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।